हेलो स्वीट फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Free Maths Class में। फ्रेंड्स, पिछले लेक्चर में हमने क्लास फिफ्थ का पार्ट टू का thirteen chapter that is three dimensional objects and nets ये चैप्टर फिनिश किया था। अब आज के लेक्चर से हम हमारा न्यू चैप्टर स्टडी करने वाले हैं एंड इसका नेम है pictographs. This is our fourteen chapter. तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए एंड साइड में जो बेल नोटिफिकेशन आती है उस पर भी आपको टैप कर देना है, because जब भी मैं न्यू वीडियोस डालती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलना चाहिए एंड आप सबसे पहले हमारे वीडियोस देखने चाहिए। सो इसलिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। ओके, तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करना फ्री होता है, इसके लिए आपको कुछ भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं होती। आपको सिर्फ सब्सक्राइब इस बटन पर क्लिक कर देना है एंड साइड में जो ऑल नोटिफिकेशन की एक घंटी आती है या फिर बेल आती है तो उस पर भी आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में हम Pictographs के Introduction के बारे में discuss करने वाले हैं। तो बहुत ही सिंपल सिंपल चीज़ें हम आज discuss करेंगे एंड ये जो चीज़ें हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिए एंड हमारा वीडियो एंजॉय भी कीजिए। तो यहाँ पर हम Introduction के बारे में discuss करने वाले हैं। Introduction में क्या है, definition of pictographs, that is pictographs की यहाँ पर डेफिनेशन दी है। तो डेफिनेशन क्या है यहाँ पर, the tables which represent information using pictures और आइकॉन्स आर कॉल्ड Pictographs और पिक्टोग्राम्स। तो Pictographs किसे कहते हैं, एक टेबल होता है एंड उसमें इंफॉर्मेशन को पिक्चर्स या फिर आइकॉन्स के फॉर्मेट में दिखाया जाता है, तो उसे ही हम क्या बोलते हैं, Pictographs और पिक्टोग्राम्स। एक टेबल होता है एंड उसमें पिक्चर्स एंड आइकॉन्स का यूज करके इंफॉर्मेशन दी होती है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर हमने क्रिकेट का एक एग्जाम्पल ले लिया है, तो हम ये एग्जाम्पल भी स्टडी करते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल क्या दिया है, the table below gives some bowling figures related to a cricket match. अब यहाँ पर ये जो टेबल हमें दिया है वो क्रिकेट मैच की बॉलिंग को दिखाता है। तो यहाँ पर बॉलर का नेम दिया है, यहाँ पर बॉलर्स कौन से हैं, चंद्रकांत, रमाकांत एंड अहमद। तो यहाँ पर इनके नाम दिए हैं एंड उन्होंने जितने ओवर्स डाली हैं या फिर जितने बॉल्स डाले हैं वो यहाँ पर दिए हैं। That is friends, एक ओवर में कितने बॉल्स होते हैं, सिक्स बॉल्स होते हैं। ये तो आपको पता होगा। अगर आप क्रिकेट मैच देख रहे हो तो आपको क्रिकेट का कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत नहीं होगी। ओके, एंड यहाँ पर हमें ऑलरेडी भी दिया होता है scale, one picture is equal to one over, that is six balls. So friends, Chandrakant ने कितने ओवर्स दिए हैं, फोर ओवर्स दिए हैं। यहाँ पर फोर बॉल्स है, सो उसने फोर ओवर्स डाली है। Then Ramakant ने टू ओवर्स डाली हैं because यहाँ पर टू बॉल्स है। अब हम अहमद की ओवर्स काउंट करते हैं। सो यहाँ पर वन टू थ्री।
सो अहमद ने कितने ओवर्स डाली है? Three overs. Then runs given, that is उन्होंने बैट्समैन को कितने रन दिए हैं उनके बॉल्स पर। तो फ्रेंड्स चंद्रकांत ने तो बैट्समैन को 18 रन्स दिए हैं, रमाकांत ने 20 रन्स दिए हैं एंड अहमद ने बैट्समैन को 12 रन्स दिए हैं एंड विकेट्स टेकन, ये है हमारा लास्ट कॉलम। तो उन्होंने कितने विकेट्स लिए हैं ये भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी है। तो चंद्रकांत ने कितने विकेट्स लिए हैं? 4 विकेट्स। देन रमाकांत ने यहाँ पर डैश दिया है, मीन्स एक भी विकेट उसने ली नहीं है, दैट इज 0 विकेट्स है यहाँ पर। एंड लास्टली अहमद ने 2 विकेट्स यहाँ पर ली है। एंड ये जो एक पिक्चर है दैट इज एक बॉल हमने यहाँ पर ड्रॉ किया है, ये जो एक बॉल है वो एक ओवर दिखाता है, दैट इज एक बॉल की कीमत है एक ओवर। एंड एक ओवर में कितने बॉल्स होते हैं? 6 बॉल्स होते हैं, ये तो आपको ऑलरेडी पता होगा। एंड अगर पता नहीं है तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन भी दी है, एक ओवर में 6 बॉल्स होते हैं। एंड ये जो हमें टेबल दिया है इसको हमें अच्छे से स्टडी करना है एंड हमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं या फिर क्वेश्चंस दिए हैं, इनके आंसर्स हमें यहाँ पर राइट करने हैं। तो यहाँ पर हम रीड करते हैं, answer the following questions by referring to the table above. That is हमें नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, इन क्वेश्चंस को हमें इस टेबल का यूज़ करके सॉल्व करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, about how many bowlers does the table give information. ये क्वेश्चन हमें क्या कहता है, ये जो टेबल हमें दिया है वो कितने बॉलर्स के बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन देता है। तो यहाँ पर बॉलर कितने हैं, चंद्रकांत, रमाकांत एंड अहमद। तो यहाँ पर 3 बॉलर्स दिए हैं। सो हमारा आंसर क्या आएगा, 3 bowlers. Okay, that is 3 bowlers के बारे में यहाँ पर इस टेबल में इंफॉर्मेशन दी है। या फिर आप इसे ऐसे भी राइट कर सकते हो, the table gives information about 3 bowlers. That is ये जो टेबल है वो 3 बॉलर्स की इंफॉर्मेशन यहाँ पर दे रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा पेज तो खत्म हो चुका है। अब हम नेक्स्ट पेज पर और कुछ क्वेश्चंस रीड करने वाले हैं एंड उनके आंसर्स भी हम राइट करेंगे। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पर। फ्रेंड्स अभी अभी हमने टेबल का यूज़ करके फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व किया था, अब हम सेकंड क्वेश्चन discuss करने वाले हैं। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन क्या दिया है, who gave away the most runs, that is कौन से बॉलर ने सबसे ज़्यादा रन बैट्समैन को दिए हैं। तो हमें फिर से टेबल में जाना पड़ेगा उसे देखने के लिए, है ना। तो फिर से जाते हैं हमारे टेबल में। तो फ्रेंड्स आपको आंसर को भूलना नहीं है बिकॉज हमें यहाँ पर आंसर भी राइट करना है। तो फ्रेंड्स हम टेबल में जाएंगे, सबसे ज़्यादा रन जिसने दिए हैं उसका नाम यहाँ पर राइट करेंगे। तो फ्रेंड्स जाते हैं हमारी टेबल में। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 2 क्या था, हमें ऐसा बॉलर यहाँ पर फाइंड आउट करना है जिसने सबसे ज़्यादा रन्स दिए हैं एंड किसे दिए हैं रन्स, बैट्समैन को दिए हैं। तो यहाँ पर चंद्रकांत ने कितने रन्स दिए हैं, 18। देन रमाकांत ने 20 रन्स दिए हैं एंड अहमद ने 12 रन्स दिए हैं। दैट इज सबसे ज़्यादा यहाँ पर वैल्यू कौन सी है, 20 है। सो 20 रन्स उसने दिए हैं एंड किसने दिए हैं, वो रमाकांत ने दिए हैं। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, Ramakant gave away the most runs. ये होगा हमारा रिक्वायर्ड आंसर। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 2 में हम इसका आंसर राइट करते हैं। हमारा आंसर क्या है, रमाकांत है। तो ये आपको भूलना नहीं है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर क्या है, Ramakant gave away most runs, that is Ramakant ने सबसे ज़्यादा रन्स बैट्समैन को दिए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर 2 भी सॉल्व कर लिया है। अब हम क्वेश्चन नंबर 3 को discuss करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है, how many overs did Chandrakant bowl. अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, चंद्रकांत ने कितने ओवर्स डाली हैं। तो हम फिर से जाते हैं हमारी टेबल में एंड यहाँ पर आंसर राइट करते हैं। हमें क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पर, चंद्रकांत ने कितने ओवर्स डाले हैं। तो फ्रेंड्स इस टेबल में आप अच्छे से देख सकते हो, हमें चंद्रकांत के बारे में आंसर फाइंड आउट करना है। तो चंद्रकांत ने यहाँ पर कितने ओवर्स डाले हैं, 1 2 3 एंड 4। सो 4 ओवर्स चंद्रकांत ने डाले हैं। तो हमारा क्या आंसर आएगा, चंद्रकांत बॉल्ड 4 ओवर्स, ये आएगा हमारा आंसर। तो फ्रेंड्स चंद्रकांत ने 4 ओवर्स डाली हैं। सो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा Chandrakant bowled 4 overs, that is Chandrakant ने 4 ओवर्स डाली हैं। अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल स्टडी करने वाले हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, how many wickets did Ramakant take, that is Ramakant ने कितने विकेट्स यहाँ पर लिए हैं। तो फिर से जाते हैं हमारी टेबल में एंड रमाकांत के बारे में स्टडी करते हैं। रमाकांत ने कितने विकेट्स यहाँ पर लिए हैं ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो फ्रेंड्स इस टेबल में आप रमाकांत के बारे में देख सकते हो। यहाँ पर रमाकांत ने कितने विकेट्स लिए हैं, यहाँ पर डैश दिया है, दैट इज रमाकांत ने एक भी विकेट यहाँ पर ली नहीं है। सो हमारा आंसर क्या आएगा, Ramakant did not take any wicket. तो हम फिर से जाते हैं हमारे नेक्स्ट पेज पर एंड आंसर राइट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा आंसर क्या आएगा, Ramakant did not take any wicket, that is Ramakant ने एक भी विकेट ली नहीं है। देन नेक्स्टली यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन क्या दिया है, how many balls did Ahmed bowl, that is Ahmed ने कितने बॉल्स बॉल किए हैं, ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो फिर से जाते हैं टेबल में तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हो अहमद ने कितने ओवर्स डाले हैं, 1, 2 एंड 3 ओवर्स डाले हैं। बट हमें क्या फाइंड आउट करना है, यहाँ पर बॉल्स फाइंड आउट करने हैं। एक ओवर की कीमत क्या है, 6 बॉल्स है। तो अगर हमें 3 ओवर्स की वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट करनी है तो 3 ओवर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, 3 मल्टीप्लाई बाय 6 हो जाएगी। सो 3 मल्टीप्लाई बाय 6 मीन्स 18 हो जाएगा ये, एंड 18 क्या आएगा, ये बॉल्स आएंगे। सो 18 बॉल्स अहमद ने डाले हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा अहमद बॉल्ड 18 बॉल्स। तो हम आंसर राइट करते हैं, अहमद बॉल्ड 18 बॉल्स। यहाँ पर हमें ओवर्स नहीं पूछे हैं, यहाँ पर हमें बॉल्स पूछे हैं, तो हमें आंसर को भी बॉल्स में ही राइट करना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पर 3 बॉल्स राइट कर देंगे तो हमारा आंसर गलत हो सकता है। हमें क्या करना पड़ेगा, 1 ओवर की वैल्यू यहाँ पर लिखनी पड़ेगी। 1 ओवर में 6 बॉल्स होते हैं एंड अहमद ने कितने ओवर्स डाली हैं, 3 ओवर्स डाली हैं। So Ahmed bowled 3 overs, that is 3 multiply by 6 balls, that is Ahmed ने 3 मल्टीप्लाई बाय 6 बॉल्स यहाँ पर डाले हैं। सो 3 मल्टीप्लाई बाय 6 मीन्स 18 होते हैं, 18 बॉल्स उसने डाले हैं। तो यहाँ पर कुछ इस टाइप में आएगा इसका आंसर। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये फिफ्थ एग्जाम्पल भी अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम सिक्स्थ एग्जाम्पल के बारे में discuss करते हैं। तो फ्रेंड्स here our sixth example is how many runs did Chandrakant give, that is Chandrakant ने कितने रन्स यहाँ पर बैट्समैन को दिए हैं। तो फिर से जाते हैं हमारे टेबल में एंड चंद्रकांत के बारे में देखते हैं। That is Chandrakant ने कितने रन्स यहाँ पर दिए हैं वो देखते हैं। तो फ्रेंड्स इस टेबल में आप अच्छे से देख सकते हो, हमें चंद्रकांत के बारे में देखना है, चंद्रकांत ने बैट्समैन को कितने रन्स दिए हैं। तो यहाँ पर क्या है, रन्स गिवन का कॉलम है, रन्स गिवन के कॉलम में इसमें चंद्रकांत के सामने क्या लिखा है, 18 लिखा है। That is Chandrakant ने 18 रन्स बैट्समैन को दिए हैं। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर क्या आएगा, चंद्रकांत गिव 18 रन्स। तो इसे आंसर में राइट करते हैं। तो यहाँ पर हम राइट करते हैं चंद्रकांत गिव 18 रन्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सिक्स्थ एग्जांपल भी सॉल्व कर लिया है। अब सेवन्थ एग्जांपल देखते हैं। Here friends our seventh question is how many overs were bowled all together, that is सभी बॉलर्स ने मिलकर कितनी ओवर्स बॉल की हैं, ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो फ्रेंड्स फिर से जाते हैं हमारे टेबल में एंड सभी ओवर्स को काउंट करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हो चंद्रकांत ने यहाँ पर 4 ओवर्स डाली हैं। सो 4, देन रमाकांत ने 2 ओवर्स डाले हैं, सो 4 प्लस 2 में 6 होंगे। देन अहमद ने कितने ओवर्स डाले हैं, 3 ओवर्स डाले हैं। सो 4 प्लस 2 प्लस 3 करना पड़ेगा हमें। 4 प्लस 2 में 6 होते हैं एंड 6 प्लस 3 में 9 होते हैं। सो फ्रेंड्स टोटल 9 ओवर्स इन सभी बॉलर्स ने मिलकर बॉल किए हैं। सो हम आंसर में राइट करते हैं 9 overs were bowled all together.
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा आंसर आएगा nine overs were bowled all together, that is उन सभी बॉलर्स ने मिलकर नाइन ओवर्स बॉल किए हैं। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सेवेंथ एग्जाम्पल भी सॉल्व किया है। अब हम लास्ट क्वेश्चन स्टडी करते हैं, that is question number eight. ये होगा हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, who gave away the least runs per over, that is कौन से बॉलर ने सबसे कम रन दिए हैं एक ओवर में, ये हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो ये थोड़ा सा क्रिटिकल क्वेश्चन है, बट हम इसे ज़रूर सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें फर्स्टली क्या करना पड़ेगा, चंद्रकांत का रेशियो फाइंड आउट करना पड़ेगा। That is Chandrakant ने that is Chandrakant ने एक ओवर में कितने रन्स दिए हैं वो हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना पड़ेगा। That is हम क्या करेंगे, सिर्फ रन्स अपॉन ओवर राइट करेंगे। That is Chandrakant ने जितने रन्स दिए हैं उसको ऊपर राइट करेंगे एंड नीचे राइट करेंगे ओवर्स, एंड ओवर्स से रन को हम डिवाइड कर देंगे। Then Chandrakant का होने के बाद हम रमाकांत का फाइंड आउट कर लेंगे एंड लास्टली अहमद का भी फाइंड आउट कर लेंगे। तो हमें जो सबसे छोटा आंसर मिलेगा वही होगा हमारा रिक्वायर्ड आंसर, that is उसी बॉलर ने सबसे कम रन दिए होंगे। तो फ्रेंड्स अब हम चंद्रकांत के बारे में discuss करते हैं। तो चंद्रकांत ने जितने रन्स दिए हैं उसे हम यहाँ पर राइट करेंगे ऊपर। तो फ्रेंड्स फिर से जाते हैं हमारे टेबल में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हो चंद्रकांत ने कितने रन्स दिए हैं, 18 रन्स, एंड उसने कितनी ओवर्स डाली हैं, 4 ओवर्स डाली हैं। सो हम वहाँ पर क्या राइट करेंगे, 18 अपॉन 4 राइट करेंगे। तो फ्रेंड्स चंद्रकांत ने 18 रन्स दिए हैं एंड 4 ओवर्स बॉल किया है। तो यहाँ पर हमने 18 अपॉन 4 राइट कर लिया है। अब हम 4 से 18 को डिवाइड करेंगे। सो यहाँ पर 4 डिवीजन के साइन के बाहर आ जाएगा एंड 18 डिवीजन के साइन के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पर 4 4 जा 16 होते हैं, यहाँ पर 18 माइनस 16 मीन्स 2 होंगे। Then यहाँ पर हम डेसिमल पॉइंट देंगे। सो यहाँ पर ऑटोमेटिकली 0 आ जाएगा। सो 4 5 जा 20 होते हैं, 20 माइनस 20 मीन्स 0। यहाँ पर हमारा रिमाइंडर क्या आया है, 0 आया है एंड आंसर क्या आया है, 4.5 आए हैं। अब हमें क्या करना है, ऐसा ही रमाकांत एंड अहमद का भी रन्स अपॉन ओवर का रेशो फाइंड आउट कर लेना है। तो अब हम रमाकांत के बारे में देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर रमाकांत ने 20 रन्स दिए हैं एंड ओवर्स 2 बॉल किया है। तो हम क्या करेंगे, 20 अपॉन 2 कर देंगे। एंड लास्टली अहमद के सामने क्या करना है, हमें 12 अपॉन 3 करना है। That is Ahmad ने 12 रन दिए हैं एंड 3 ओवर्स बॉल किया है। तो 20 अपॉन 2 एंड 12 अपॉन 3, ये आपको भूलना नहीं है। अब हम इसे आंसर में राइट करने वाले हैं। ओके, तो फ्रेंड्स रमाकांत ने 20 रन दिए हैं एंड ओवर्स 2 बॉल किया है। एंड अहमद ने क्या किया है, 12 रन्स एंड three overs. तो ये हमने यहाँ पर राइट कर लिया है। टू टेन ज़ा ट्वेंटी होते हैं एंड अहमद का क्या आएगा रेशो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हो चंद्रकांत का जो आंसर आया है वो आया है four point five, then Ramakant ten आया है एंड अहमद का आया है फोर। दैट इज जिसका आंसर सबसे छोटा होगा उसने ही सबसे कम रन एक ओवर में दिए होंगे। तो यहाँ पर आप अच्छे से देख सकते हो अहमद ने यहाँ पर सबसे कम रन दिए हैं, दैट इज उसने एक ओवर में सबसे कम रन दिए हैं। तो यही होगा हमारा required answer, that is Ahmed gave away the least runs per over. ये होगा हमारा रिक्वायर्ड आंसर। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको ये लास्ट एग्जाम्पल भी अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए एंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम pictorial representation of numerical data इस कंसेप्ट के बारे में अच्छे से discuss करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो, तो वो भी लेक्चर आपको मिस नहीं करना है, वो लेक्चर आप ज़रूर देखना। उसमें हम Pictographs कैसे ड्रॉ करते हैं इसके बारे में discuss करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर भी आप ज़रूर देखिए। Thank you so much for watching my video. See you on next lecture and have a nice day.